शांतनु नायडू एक युवा लड़का जिसने अपनी मेहनत और प्रतिभा से रतन टाटा जैसे दिग्गज उद्योगपति का ध्यान आकर्षित किया। उसकी कहानी युवाओं के लिए एक प्रेरणा है कि कैसे एक सामान्य परिवार से ताल्लुक रखते हुए भी बड़े सपने देखे जा सकते हैं और उन्हें पूरा भी किया जा सकता है। पुणे में जन्मे शांतनु नायडू ने अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद कॉर्नेल विश्वविद्यालय से एमबीए किया, लेकिन उसकी असली पहचान तब हुई जब उसने आवारा कुत्तों के लिए रिफ्लेक्टर के साथ डॉग कॉलर बनाए। नमस्कार, मेरा नाम है आयुषी और आप देख रहे हैं jansatta. वीडियो में हम बात करेंगे रतन टाटा के केयर टेकर यानी कि शांतनु नायडू की। डॉग कॉलर बनाने वाले काम को देखकर रतन टाटा इतने प्रभावित हुए थे कि उन्होंने शांतनु को मुंबई बुलाया और अपने असिस्टेंट के रूप में काम करने का ऑफर दिया। आपको जानकर हैरानी होगी कि रतन टाटा ने खुद शांतनु के काम से प्रभावित होकर शांतनु को खुद कॉल किया था। शांतनु ने टाटा ट्रस्ट में काम किया और रतन टाटा को स्टार्टअप्स में निवेश करने के लिए बिजनेस टिप्स दिए। उनकी मेहनत और प्रतिभा ने उसे टाटा समूह में एक महत्वपूर्ण स्थान दिलाया। आज शांतनु नायडू टाटा ट्रस्ट के उप महाप्रबंधक हैं और उनकी कहानी युवाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रेरणादायक है। शांतनु का जन्म पुणे में उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। वो एक प्रसिद्ध भारतीय व्यवसायी, engineer, junior assistant, DGM, social media influencer, लेखक और एक उद्यमी हैं। कॉर्नेल विश्वविद्यालय से एमबीए शांतनु नायडू टाटा समूह में काम करने वाले अपने परिवार की पांचवी पीढ़ी हैं। उनके लिंक्डइन प्रोफाइल के मुताबिक शांतनु जून 2017 से टाटा ट्रस्ट में काम कर रहे हैं। इसके अलावा नायडू ने टाटा एलेक्सी में भी डिजाइन इंजीनियर के तौर पर काम किया है। शांतनु नायडू का सपना तब पूरा हुआ जब रतन टाटा ने उनके फेसबुक पोस्ट को पढ़ने के बाद उन्हें एक मीटिंग के लिए आमंत्रित किया, जहां उन्होंने आवारा कुत्तों के लिए रिफ्लेक्टर के साथ बनाए गए डॉग कॉलर के बारे में लिखा था ताकि ड्राइवर उन्हें मुंबई की सड़कों पर देख सकें। एक स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन होने के नाते इन कॉलरों को बनाने के लिए शांतनु के पास पर्याप्त पैसे नहीं थे, इसलिए उन्होंने कॉलर बनाने के लिए बेस मटेरियल के रूप में डेनिम पैंट्स का उपयोग किया। उन्होंने अलग-अलग घरों में डेनिम पैंट्स को इकट्ठा किया। इसके बाद पुणे में 500 रिफ्लेक्टिव कॉलर बनाए और 500 कुत्तों को ये कॉलर पहनाया। इन कॉलरों को पहने हुए कुत्तों को रात में भी बिना स्ट्रीट लाइट के भी वाहन ड्राइवर दूर से ही देख सकते थे और इसलिए गली के कुत्तों की भी जान इस तरीके से बचाई जा सकती थी। उनके काम को कई लोगों ने देखा और खूब सराहा। जल्द ही शांतनु नायडू के काम पर सभी का ध्यान जाना शुरू हुआ और टाटा कंपनी के समाचार पत्र में इसे उजागर किया गया, जिसने उन्हें टाटा समूह के पूर्व अध्यक्ष और एक एनिमल एक्टिविस्ट रतन टाटा से खुद मुंबई का निमंत्रण मिला। 2016 में शांतनु नायडू अमेरिका में कॉर्नेल विश्वविद्यालय में एमबीए करने गए थे। जब उन्होंने अपनी डिग्री पूरी की और 2018 में वापस आए तो उन्होंने चेयरमैन ऑफिस में डिप्टी जनरल मैनेजर के रूप में टाटा ट्रस्ट में काम किया। बता दें कि रतन टाटा के करीबी सहयोगी शांतनु नायडू ने अपनी लिंक्डइन अकाउंट के जरिए दिल छू लेने वाला पोस्ट किया है। शांतनु ने रतन टाटा की कई व्यावसायिक उपलब्धियों पर नहीं बल्कि उनकी घनिष्ठ मित्रता पर प्रकाश डाला है। रतन टाटा के कार्यकाल के 30 वर्षीय महाप्रबंधक शांतनु नायडू ने लिखा, अब इस दोस्ती ने अब मुझ पे जो खालीपन छोड़ दिया है उसे भरने में मैं अभी बाकी जिंदगी बिता दूंगा। दुख प्यार के लिए चुकाई जाने वाली कीमत है। अलविदा मेरे प्रिय प्रकाश स्तंभ। शांतनु नायडू की इस प्रेरणादायक कहानी पर आपकी राय क्या है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही साथ देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए जुड़े रहें jansatta के साथ।